Hi beautiful people, I hope कि आप सब बहुत अच्छे हैं, बहुत खुश हैं और हमारे यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। आज की वीडियो में हम बात करेंगे NURSING JOBS के बारे में, वो भी MALTA में। एंड स्पेशली आज मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप घर बैठे MALTA में नर्सिंग की जॉब पा सकते हैं। MALTA में आज के टाइम में बहुत ज़्यादा फॉरेन नर्सेज की डिमांड है एंड स्पेशली इंडियन नर्सेज को MALTA बहुत ज़्यादा नंबर्स में हायर कर रहा है। सो, अगर आप इंडिया में Nurse के स्टूडेंट हो, नर्सिंग के स्टूडेंट हो, या फिर आपके पास G N M B S C nursing की डिग्री है और आप चाहते हैं कि आपको MALTA में जॉब मिले, तो आप इस वीडियो को एंड तक देखना, because मैं आपको सब कुछ एक्सप्लेन करने वाला हूँ इस वीडियो में कि क्या जॉब की रिक्वायरमेंट्स होती है, इसके साथ आपको कितनी सैलरी मिलती है एंड कैसे आपको ईजिली जॉब मिल सकती है। मैं आपको ऑनलाइन दिखाऊंगा कैसे आपको एम्प्लॉयर मिल सकता है एंड कैसे आप अप्लाई करके MALTA में ईजिली आ सकते हैं। तो प्लीज़ आप इस वीडियो को एंड तक देखना। इसके अलावा अगर आपको हमारी भी हेल्प चाहिए तो हम भी आपकी हेल्प कर सकते हैं, because हम भी MALTA को लेकर बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंसड हैं। हम आपकी जॉब लगा सकते हैं MALTA में एज ए Nurse, आपको Nurse का वर्क परमिट दिला सकते हैं, रजिस्टर्ड Nurse आपको करा सकते हैं वहाँ पर, एंड साथ में आपको IELTS की कोचिंग दे सकते हैं, OET की ट्रेनिंग आपको दे सकते हैं। इसके अलावा इसको आपका स्पाउस वीज़ा लगा सकते हैं, जॉब दिला सकते हैं, आपको शेंगन वीज़ा लगा सकते हैं। So we can do lot of things. तो आप हमें कॉन्टैक्ट कीजिए, हमसे मिलिए, उसके बाद आपकी लाइफ बहुत ईजी हो जाएगी। एंड अगर आप पहली बार हमारा चैनल देख रहे हो तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब कर लेना एंड बेल आइकन बटन को ज़रूर प्रेस करना ताकि आपको डेली MALTA की वीडियोस देखने को मिलती रहें। एंड इसके अलावा अगर आप अगर आपको कोई सवाल पूछना है तो आप हमारा Instagram का अकाउंट ऑनलाइन देख सकते हैं। जस्ट आप हमें फॉलो कीजिए, हमसे सवाल पूछें, आपको रिप्लाई करेंगे। एंड अगर आप चाहते हो कि हम आपके चॉइस के टॉपिक पर कोई वीडियो बनाएं तो आप हमें लिख के भेजिए कमेंट में, हम उस पर वीडियो बनाएंगे। So now without wasting further time let's get started. So now video के स्टार्टिंग में सबसे पहले मैं आपको MALTA कंट्री के बारे में कुछ अच्छी बातें बताना चाहता हूँ, ताकि जब आप जॉब करने आओगे एज ए Nurse तो आपको बहुत ज़्यादा कह सकते हो कि बेनिफिट्स मिलने वाले हैं। तो सबसे पहले आपको समझना होगा कि MALTA एक शेंगन कंट्री है और ये इंग्लिश स्पीकिंग कंट्री है। तो यहाँ पर जब भी आप जॉब करने आओगे तो आपको इंग्लिश में जॉब करनी होगी, तो आपको कोई दूसरी फॉरेन लैंग्वेज सीखने का कोई भी झंझट नहीं रहेगा, तो आपको बहुत आसानी होगी। दूसरी चीज़ ये है कि जो UK है, जो हम यूनाइटेड किंगडम है, उन्होंने कॉलोनाइज़ किया हुआ है MALTA कंट्री को। तो इससे क्या होता है कि जब भी आप एज अ Nurse जॉब करते हो MALTA में तो आपके पास ये बेनिफिट होता है कि उसके बाद आप UK में भी जॉब कर सकते हो, because UK के जो हॉस्पिटल्स होते हैं, जो सरकार होती है, वो MALTA की नर्सेज को हायर करते हैं।
तो यानी कि आपके लिए एक रास्ता खुल जाएगा कि MALTA में जॉब कीजिए, अगर आपको इन फ्यूचर UK में जॉब करनी है तो भी आप UK में जॉब कर सकते हो। इसके साथ साथ और भी जो इंग्लिश स्पीकिंग कंट्रीज़ हैं लाइक ऑस्ट्रेलिया हो गया, न्यूजीलैंड हो गया, उनके भी रास्ते आपके लिए खुल सकते हैं, because वहाँ पर भी इंग्लिश बोली जाती है और यहाँ पर जॉब करने से आपको वहाँ पर बेनिफिट मिलेगा। तो कहने का मतलब ये है, ये अच्छी बातें बताने का मकसद यही है कि आपको नॉलेज मिले कि MALTA में एज ए Nurse अगर आप जॉब करते हो तो उससे आपके काफ़ी रास्ते खुल जाएंगे दूसरी कंट्रीज़ में भी जाने के लिए। तो इन सब अच्छी बातों का आपको ध्यान रखना है। सुनाओ, अब मैं आपको बताता हूँ कि Nurse की जॉब करने के लिए क्या-क्या रिक्वायरमेंट्स होती हैं जो आपको फुलफिल करनी होगी। तो सबसे पहले आपको ध्यान रखना होगा कि आपके पास एटलीस्ट जीएनएम डिप्लोमा होना चाहिए या फिर आपके पास BSc nursing, post BSc, MSc nursing, तो कोई ना कोई आपके पास डिग्री होनी चाहिए नर्सिंग कर, नर्सिंग की जॉब करने के लिए। दूसरी चीज़ ये होती है कि आपके पास वर्क एक्सपीरियंस होना भी ज़रूरी है। मिनिमम वन ईयर का वर्क एक्सपीरियंस रिक्वायर्ड होता है, बट इससे ज़्यादा जितना भी होगा, दो पाँच साल जितना भी होगा, उससे आपको और भी ज़्यादा बेनिफिट्स मिलेंगे। तो वर्क एक्सपीरियंस भी बहुत ज़रूरी है। एंड इसके साथ साथ आपको पता है कि ये इंग्लिश स्पीकिंग कंट्री है, तो यहाँ पे IELTS की भी रिक्वायरमेंट है, यानी कि आपके पास IELTS के सिक्स बैंड्स मिनिमम आपके पास ओवरऑल सब में होने चाहिए, सिक्स ईच मॉड्यूल में आपके पास होने चाहिए। इसके साथ साथ अगर आप IELTS नहीं देते तो आप OET दे सकते हैं। OET के अंदर बी आपके अंदर थ्री मॉड्यूल्स में होना चाहिए एंड सी प्लस आपका एक मॉड्यूल में होना चाहिए। तो अगर आप ये मिनिमम जो रिक्वायरमेंट्स है ये पूरी कर लेते हो तो बहुत अच्छा फ़ायदा होता है। एंड सबसे अच्छी बात इसमें ये भी है कि इसमें जो एज है वो 45 इयर्स रखी गई है, यानी कि अगर आपकी 45 इयर्स एज उससे कम है तो आप एलिजिबल हो, बट उससे ज़्यादा होता है तो थोड़ी दिक्कत होती है। तो I think ये ओवरऑल जो रिक्वायरमेंट्स है वो आप I think easily meet कर सकते हो, because six bands भी ज़्यादा मुश्किल नहीं होता IELTS के अंदर लेके आना। एंड हम भी IELTS की कोचिंग देते हैं, तो अगर आपको IELTS की कोचिंग चाहिए नर्सिंग की जॉब के लिए तो आप हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, हम भी आपको IELTS की कोचिंग दे सकते हैं ताकि आपके नर्सिंग के अंदर एग्ज़ाम के अंदर आपके अच्छे बैंड्स आ सकें। आपको OET की भी ट्रेनिंग हम दे सकते हैं। तो हम जब Nurse को भेजते हैं तो हम इन हाउस सारी प्रेपरेशन कराते हैं। तो अगर आपको भी जॉब चाहिए तो आपकी भी हम पूरी हेल्प कर सकते हैं IELTS की कोचिंग में, OET की कोचिंग में, तो आप हमें भी कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। तो या इन सब अच्छी जो रिक्वायरमेंट्स मैंने बताई है इन सब का आपको ध्यान रखना है। सुना, अब बात करते हैं कि कितनी सैलरी आपको मिल सकती है अगर आप एज ए Nurse MALTA के अंदर जॉब करने आते हो। तो MALTA में जो सैलरी का जो एवरेज सैलरी का जो स्ट्रक्चर है वो है 2000 से लेकर 2500 यूरो के बीच में। तो इतनी एवरेज सैलरी Nurse को यहाँ पर मिलती ही मिलती है MALTA के अंदर। बट जैसे आपको एक्सपीरियंस होता रहता है, मान लो आपका एक्सपीरियंस होता रहा तो आपकी तीन हज़ार, साढ़े तीन हज़ार, चार हज़ार, तो ऐसे आपकी इंक्रीज़ होती रहेगी salary time, time by time, जैसे जैसे आपको एक्सपीरियंस बढ़ता जाएगा MALTA में काम करते करते। तो I think जो सैलरी का स्ट्रक्चर है वो भी बहुत अच्छा है। एंड ये ध्यान रखना है कि MALTA में जो लिविंग एक्सपेंसेस होते हैं बहुत सस्ते होते हैं, तो यानी कि आपका बहुत ज़्यादा सेविंग हो सकती है और आपका लिविंग एक्सपेंसेस में बहुत ज़्यादा कम खर्चा होगा। तो ये भी कहीं ना कहीं एडवांटेज मिलता है कि सैलरी आपकी बहुत ज़्यादा बच जाती है। तो या इस अच्छी, अच्छी बात का आपको ध्यान रखना है। सो now अब मैं क्या करता हूँ, अब मैंने आपको सारी इन्फॉर्मेशन दे दी, अब मैं आपको ऑनलाइन दिखाता हूँ कि कैसे आपको ईजिली घर बैठे Nurse की जॉब मिल सकती है, कैसे आप एम्प्लॉय को ढूंढ सकते हैं, कैसे आप अप्लाई कर सकते हैं एंड कैसे आपको जॉब मिल सकती है। सो उसके लिए मुझे अपने लैपटॉप का सहारा लेना पड़ेगा। So let me show you online.
So now you can see on your screen, ये है करियर जेट। ये बहुत ही फेमस जॉब पोर्टल है MALTA में Nurse जॉब फाइंड करने के लिए, एम्प्लॉयर को ढूँढने के लिए। तो आप यहाँ पर देख सकते हो अपनी स्क्रीन पर काफ़ी सारी जॉब्स यहाँ पर दी गई हैं। आप पढ़ भी सकते हो खुद से, theatre, anaesthetic nurse Malta, staff nurse. तो हम एक एक करके जॉब को देखते हैं, उसके बाद आपको सब कुछ समझ में आ जाएगा। तो जब हम इस जॉब पर क्लिक करेंगे उसके बाद आप देख सकते हो इस जॉब के बारे में पूरी डिस्क्रिप्शन आ जाएगी। ये पूरी जॉब है, MALTA आइलैंड के अंदर है। एंड यहाँ पर आप देख सकते हो सैलरी भी लिखी हुई है twenty six thousand to thirty five thousand euros per year. तो काफ़ी अच्छी सैलरी, जैसे मैंने आपको बताया था कि सैलरी काफ़ी अच्छी मिलती है। तो यहाँ पर पूरी डिस्क्रिप्शन दी हुई है जॉब को लेकर, आप पढ़ भी सकते हो। एंड क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं, क्या रोल्स होंगे, सब कुछ लिखा हुआ है। और यहाँ पे लिखा हुआ है कि क्राइटेरिया क्या है, recognise degree in nursing and minimum experience one year. तो यानी कि अगर आपके पास जी एन एम डिग्री है या आपके पास बी एस सी नर्सिंग है तो वन ईयर का एक्सपीरियंस आपके पास होना चाहिए। तो इस तरीके से बहुत सारी चीज़ें उन्होंने एक्सप्लेन की हुई है। एंड आपको जब भी अप्लाई करना होगा तो यहाँ पर आप अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई करने के बाद आप देखोगे नेक्स्ट ऑप्शन ओपन होगा। तो यहाँ पर आपको अपना नाम लिखना है, अपना सरनेम लिखना है, इसके बाद आपको अपना ईमेल आईडी इसमें लिखना है एंड उसके बाद अपना कॉन्टैक्ट नंबर, फ़ोन नंबर लिखना है एंड then आपको अपना सीवी यहाँ पर अपलोड कर देना है, जो लेटेस्ट सीवी आपके पास होगा। जब आप सीवी अपलोड कर दोगे तो ये कंटिन्यू का ऑप्शंस अपना पॉपअप पॉपअप हो जाएगा एंड इस पर क्लिक करोगे तो आगे आपकी एप्लीकेशन सबमिट हो जाएगी। तो इस तरीके से बहुत आसानी से आप अपना कह सकते हो कि सीवी अपलोड कर सकते हो, जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हो। तो आपके ईमेल पर ये इनका कॉन्फर्मेशन आ जाएगा एंड then ये आपको इंटरव्यू के लिए कॉल करेंगे। तो इस तरीके से आप इजीली ये जॉब पा सकते हो। ऐसे और भी जॉब्स हैं, स्टाफ Nurse का लिखा हुआ है, medical and health care, and यहाँ पे देख सकते हैं anaesthetic nurse and operating room nurse, nurse full time और पार्ट टाइम। तो बहुत सारी जॉब्स हैं, मैं ये लिंक डाल दूंगा डिस्क्रिप्शन में, आप खुद से क्लिक करके चेक कर सकते हो, आप घर बैठ के अप्लाई कर सकते हो एंड होपफुली आपको जल्दी से जॉब मिल जाएगी। तो इन सब पूरे प्रोसेस का आपको ध्यान रखना है।
सो नाउ आपने अपनी आंखों से देख लिया कितना आसान तरीका है Nurse की जॉब पाने का MALTA में। तो आप खुद से अप्लाई कर सकते हैं घर बैठ के, और सब मैंने आपको समझाई दिया है। बट इन केस अगर आपको कोई दिक्कत होती है, आप चाहते हैं कि हम भी आपकी हेल्प करें जॉब पाने के लिए MALTA में, तो आप हमें कॉन्टैक्ट कीजिए, बिकॉज हम आपकी पूरी हेल्प कर सकते हैं, आपको जॉब दिला सकते हैं Nurse की, आपको नर्सिंग का वर्क परमिट दिला सकते हैं, आपको IELTS की कोचिंग दे सकते हैं, OET की कोचिंग दे सकते हैं, आपको स्पाउस वीज़ा दिला सकते हैं, इसके अलावा शेंगन वीज़ा भी दिला सकते हैं। तो हम सारी चीज़ों में आपकी हेल्प कर सकते हैं, हमें कॉन्टैक्ट कीजिए, उसके बाद आपकी लाइफ बहुत आसान हो जाएगी। एंड अगर आपको कोई सवाल पूछना है तो आप हमारा Instagram का अकाउंट ऑनलाइन देख सकते हैं, जस्ट आप हमें फॉलो कीजिए, हमसे सवाल पूछिए, हम आपको रिप्लाई करेंगे। एंड अगर आपको वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ इसको लाइक ज़रूर करना, शेयर करना एंड हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि आपको डेली जॉब की, नर्सेज की जॉब की वीडियोस देखने को मिलती रहें। So thank you so much, आपके प्रेशियस टाइम का best of luck and please अपना ध्यान रखिए।